17 मार्च 2023। जय जिनेन्द्र बंधुओं, मैं Ravi Jain Guruji. आज शुक्रवार और सर्वार्थ सिद्धि योग। देखिए, हमें कोई भी नया कार्य आरंभ करना होता है तो हम सर्वार्थ सिद्धि योग में आरंभ कर सकते हैं, उसके सफल होने की संभावना काफी बढ़ जाती है। और अब बात करते हैं आज के राशिफल की। मेष राशि वाले, आज ग्रह विकास में सहायक नए संपर्कों से भी लाभ होता हुआ दिखाई देता है। क्या करें? गरीबों में यथासंभव दान दें। वृषभ राशि वाले, आज लंबी यात्रा का योग, नौकरी में सावधान रहने का दिन। क्या करें? आज मक्खन का परहेज रखें। मिथुन राशि वाले, आज अच्छे समाचार का योग, लेकिन कानूनी विवाद में आज ना पड़ें, कानूनी विवाद से बचें। क्या करें? श्री नमोकार महामंत्र का 21 बार उच्चारण करें। कर्क राशि वाले, नया निर्णय लेने का दिन, राजनीति से फायदा हो सकता है। क्या करें? श्री महावीर चालीसा 2 बार हल्की आवाज में पढ़ें। सिंह राशि वाले, नए मित्र बनेंगे, लेन देन के मामले में झगड़े नहीं। क्या करें? ओम ह्रीं श्री अरहनाथ जिनेन्द्राय नमः की एक माला फेरें। कन्या राशि वाले, भाग्य ठीक है, भूमि का लेन देन कर सकते हैं। क्या करें? श्री पार्श्वनाथ स्तोत्र हल्की आवाज में पढ़ें। तुला राशि वाले, परिवार में खुशियां बढ़ेंगी, मेहमान आगमन का भी योग। क्या करें? श्री भक्तांबर जी का 2 नंबर का काव्य 11 बार पढ़ें। वृश्चिक राशि वाले, स्वास्थ्य का ध्यान रखें, उच्च अधिकारी से दूरी बनाकर चलें। क्या करें? मोर पंख जेब में रखें। धनु राशि वाले, सोचा हुआ कार्य आज पूरा हो सकता है, व्यापार में भी आज बहुत अच्छे लाभ के चांस। क्या करें? श्री भक्तामर जी का यंत्र घर में रखें। मकर राशि वाले, नए रिश्ते बनेंगे, दाम्पत्य जीवन में भी आएगी बाहर। क्या करें? मंदिर जी में सफाई में योगदान दें।
कुंभ राशि वाले जीवन में नए आयाम मिलेंगे, अचानक लाभ का बहुत अच्छा योग। क्या करें? गरीबों को यथासंभव भोजन कराएं। मीन राशि वाले दिन ठीक है, नया कार्य आरंभ करने का दिन। क्या करें? चंदन का टीका अपने माथे पर लगाएं। राशिफल के पश्चात बंधुओं अब बात करते हैं आज की सलाह की। देखिए, आज की सलाह में ध्यान रखें, अगर उदर पीड़ा से कोई पीड़ित है तो श्री भक्तामर स्तोत्र का 32 नंबर का काव्य उसे हल्की आवाज में पढ़ना चाहिए। अगर वह पढ़ने की स्थिति में नहीं है तो परिवार के किसी सदस्य को चाहिए कि 32वां काव्य उनके पास बैठकर हल्की आवाज में उन्हें सुनाएं। अगर आप ऐसा करते हैं और डॉक्टरी चिकित्सा साथ में लेते हैं तो निश्चित रूप से चमत्कारिक रूप से लाभ होता है। और अब बात करते हैं आज की मेल की। ये मेल हमें भेजी है ज्ञानानंद जी ने कन्नौज यूपी से। लिखते हैं, गुरुजी जय जिनेंद्र, मैं जॉब से परेशान हूँ, जॉब में मन नहीं लगता, मन करता है जॉब छोड़कर, नौकरी छोड़कर मैं व्यापार करूं, क्या मुझे ऐसा करना चाहिए? देखिए ज्ञानानंद जी, मैं आपको बता दूं, आपकी कुंडली में जो व्यापार का मुख्य ग्रह है बुध ग्रह, वह नीच का बैठा हुआ है, तो निश्चित रूप से आपको व्यापार से बचना चाहिए। अगर आप व्यापार से बचेंगे और जो भी करेंगे तो इसी में आपका लाभ अधिक है। जॉब में आपका मन लगे, इसके लिए मैं दो उपाय आपको बताता हूं। एक तो रात को सोने से पहले 3 बार चंदा प्रभु का चालीसा हल्की आवाज में पढ़ें, और दूसरा एक ओपल रतन होता है उसे चांदी में मढ़वा लें और शुक्रवार के दिन गले में लॉकेट के रूप में धारण करें। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपका मन जॉब में लगने लगेगा और जॉब में ही आपको अधिक लाभ होगा। इसी के साथ बंधुओं, आपकी भी कोई समस्या या जिज्ञासा है तो आप हमें मेल कर सकते हैं। हमारी मेल आईडी लगातार फ्लैश हो रही है। आपका दिन शुभ और मंगलमय हो, इसी भावना के साथ सभी को जय जिनेंद्र।